प्रिविद्यार्थियों आज में आप लोगों को कच्छा दश गड़ित अध्याय चार दुईगाश शमीकरण के प्रस्नावले 4.3 के प्रशंख्या आठ और 9 को इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा देखिए प्रसंख्या आठ में क्या दिया है कि एक रेल गाड़ी एक समान चाल से 360 कीमी की दूरी तै करती है और किस चाल से तै करती है एक समान चाल से तै करती है फिर आगे दिया है यदि यह चाल पांच कीमी प्रदिघंटा अधिक होगी और थाज जो उसकी समान चाल है उसको पांच कीमी प्रदिघंटा अधिक कर दिया जाए तो उसी 360 किलो मीटर की दूरी को तै करने में वह रेल गाड़ी एक घंटा समय कम लेती है तो आपको बताना है कि रेल गाड़ी की चाल क्या है तो इस प्रस्ण में हम रेल गाड़ी की चाल पहले मान लेंगे कि माना रेल गाड़ी की चाल बराबर एक्स कीमी प्रदिघंटा हमने आपको एक बार इस तरह का प्रस्ण बता चुका हूँ देखिए अगर दूरी किलो मीटर में दी हो तो चाल सदेव किलो मीटर प्रदिघंटा में मानना चाहिए तो रेल गाड़ी की चाल हमने क्या मान लिया एक्स कीमी प्रदिघंटा ये रेल गाड़ी की एक समान चाल मान लिगई और प्रश्ण में दूरी क्या दिया है तीन सो साथ किलो मीटर अब आप लोग जानते हैं कि अगर प्रश्ण में दूरी दिया है और चाल भी दिया है तो दूरी चाल की सहायता से समय भी पता आपको चल जाएगा चूंकि समय बराबर सूत्र क्या होता है दूरी बटा चाल दूरी बटा चाल ये समय ग्याद करने का सूत्र होता है तो समय बराबर आ गया दूरी दूरी कितना है 360 km बटा चाल कितना है X कीमी प्रतिघंटा तो केम से केम आपका कटेगा तो ये बचेगा 360 बटा X घंटा माने जब ओ रेल गाड़ी X कीमी प्रतिघंटा की चाल से 360 km की दूरी को तैं करेगी तो उसको समय क्या लगेगा 360 बटा X घंटे का समय लगेगा अब हम लिखेंगे प्रस्नानुसार चाल चूकि प्रस्नानुसार चाल क्यों लिखी जा रही है यहां से आपको पढ़ना है कि यदि यह चाल 5 कीमी प्रतिघंटा अधिक होगी अर्था जो चाल मानी गई है उसमें यदि 5 की बृद्धी कर दी जाए तब उसका क्या परिणाम होता है तो प्रस्नानुसार चाल बराबर यक्स प्लस 5 कीमी प्रतिघंटा अब देखिए चाल तो बढ़ा दी गई लेकिन प्रस्न में कहा है कि उसी यात्रा में उसी यात्रा का मतलब अर्था 360 किलो मीटर की ही दूरी को तै करना है अब इस चाल से तो लिखिए पुनाह समय बराबर पुनाह शमय बराबर तो समय बराबर होता है दूरी बटा चाल तो दूरी चुकी प्रस्न में वही दिया है 360 किलो मीटर ही और चाल आपकी हो गई यक्स प्लस 5 कीमी प्रती घंटा तो आपका केम से केम कटेगा 3060 प्लास 5 घंटा येisesti उपर चला जाएगा 320 प्लास 5 घंटे तो आप जानिये कि इस वाले समय का अंतरप्रस्ट में कितना दिया है कि एक घंटा कम लगता है अर्थात कहने का मतलब आप लोग जानते हैं कि यदि अपनी चाल को यदि आप लोग बढ़ा दोगे तो किसी भी दूरी को तै करने में पहले की आप एच्छा है आपको कम समय लगेगा चुकि चाल बढ़ाने पर समय कम लगता है तो इस कथन के अनुसार इस पर तीन घंटे का ही समय लगेगा चुकि कहरा है कि एक घंटे कम समय लगता है तो अर्थात ये एक घंटे कम समय है और ये एक घंटे जादा है तो अर्था जैसे मोटे तोर पर अगर देखा जाए जिससे इसको 5 घंटा मान लिया जाए तो प्रस्ण के अनुशार इसको 4 घंटा माना जाए तभी 5 और 4 का अंतर एक आएगा तो अर्था पहले वाले समय में से अब वाला अगर समय घटा दिया जाए तो कितना आएगा एक हम यहां लिखते हैं प्रश्णानुशार तो प्रश्णानुशार लिख करें 360 बटा x में से हम क्या घटा देंगे 360 बटा x प्लस 5 घंटा बराबर कितना 1 घंटा ठेक चुकि प्रश्ण में दिया है कि एक घंटे कम लगता है अब इसमें हम 360 कामन के रूप में ले सकते हैं तो यहां बचेगा एक बटा x माइनस यहां बचेगा एक बटा x प्लस 5 बराबर कितना 1 अब हम इसको हल करेंगे तो एक प्लस 5 उपर जाएगा और यह वाला x यहां आकर माइनस x बनेगा आपान में जब दोनों का हम गुड़ा करेंगे तो x square प्लस 5 x आएगा बराबर 1 के बट पांच बटे एक सी स्क्वाइर प्लस फाई पी अक्स बराबर एक बटा तीन सो साथ तो इसको हम तिरियक गुणा करके भी इसको हम हल कर सकते हैं तो तिरियक गुणा करने पर हम एक का गुणा इसमें करेंगे तो एक सी स्क्वाइर प्लस पांच यक्स ही आएगा बराबर 360 में 5 से गुड़ा करेंगे तो ये 1800 आएगा क्योंकि 365 180 होता है तो अब हम क्या करेंगे X square प्लस 5 X माइनस 1800 बराबर कितना 0 अब ये हमारा एक दुई घास समीकरण बन गया इस दुई घास समीकरण में यक्स का मूल या मान आपको निकालना पड़ेगा और जो यक्स का मान आएगा उसी की सहायता से रेल गाली की चाले ग्यात हो जाएगी तो देखिए इसमें हमें आदियंत नाम का गुड़नखन दिखाई दे रहा है चुकि इसमें पदो की संख्या एक दो तीन है उसमें प्रयुक्त जो चरकी घात है वो दो और एक के रूप में है तथा जब हम आदी और अंत का इसका गुणा करेंगे दिये माईनस अठारा सो एक स्ुस्कॉइर के रूप में आएगा अब हमें माईनस, बने अठारा सो के ऐसे दो खंड करने हैं जिसका गुणा करने पर तो अठारा सो आवे पर यदि हम उसका अगर आपस में अंतर अगर देखें तो अंतर पाँच आवे तो इसके लिए पैंतालीस और चालीस आपका बन जाएगा अगर आप पैंतालीस और चालीस का गुणा करेंगे तो अठारा सो आएगा चाहे आप चेक करने चार पंचे 20, 4.16, 2.18 तो इस प्रकार से आपका ये अठारा सो आगया और अगर आप पैंतालीस में से 40 घटा देंगे तो आपका 5 भी आ जाएगा हम यहां लिख सकते हैं x square plus brackets में 45 minus 40 into x minus 1800 बराबर कितना 0 यह जाकर हमारा एक सही संतुलित रूप बन गया अब इसमें हम brackets को तोड़ेंगे plus chin से चुकि brackets के पहले plus chin लगा हुआ है तो x square plus 45 x minus 40 x minus 1800 बराबर 0 देखिए धन चिन से brackets तोड़ने पर पदों के चिनतों परिवर्तित होंगे नहीं इसलिए 45 और 40 जेओ काते हुआ गया अंदर x से गुड़ा हो गया अब हम दो-डो पदों में कामन लेंगे तो पहले और दूसरे पद में कामन क्या है yaks तो yaks से भाग देंगे जब yaks square में तो yaks बार जाएगा और इस से भाग देंगे तो यह 45 बार जाएगा माइनस इन दोनों में 40 अगर कामन हम ले लेते हैं चुकि 40 से 800 कड़ जाएगा तो यहां यक्स बचेगा यह माइनस आपका प्लस होगा चुकि माइनस कामन है 40 से भाग देंगे तो यह 45 बार जाएगा बराबर कितना 0 अब जहां चार पत्थे वहां दो पत्थ हो गए दोनों पत्थ में पुनह कामन लेंगे तो यक्स प्लस 45 बनेगा इंटू बनेगा एक्स माइनस 40 बराबर कितना 0 अब हम तुलना करेंगे एक्स प्लस 45 बराबर कितना 0 तो यक्स बराबर माइनस 45 तो किसी भी गाड़ी की चाल होती हो कभी रिनात्मक नहीं हो सकती इसलिए इसको हम मान निठारा देंगे और यक्स माइनस 40 बराबर 0 तो यक्स बराबर 40 तो ये रेल गाड़ी की समान चाल क्या हो गई आप अपने उत्तर की जाज भी कर सकते हैं कि क्या मेरे द्वारा लगाया गया प्रश्च ही है या गलत तो अगर हम 40 कीमी प्रति घंटा की चाल से 360 किलो मीटर की दूरी को हम तै करेंगे तो इसको तै करने में 9 घंटे का समय लगेगा चुकि एक घंटे में एगर हम 40 किलो मीटर जाएंगे तो कितने घंटे में हम 360 जाएंगे 9 घंटे में अब इसी तरह अगर हम अपनी चाल को 5 की प्रति घंटा अगर हम बढ़ा दें तो 40 में 5 बढ़ा देंगे तो 45 होगा अब 1 घंटे में अगर हम 45 किलो मीटर जाएंगे तो 360 किलो मीटर जाने में हमें 8 घंटे का समय लगेगा तो देखिए पहले हमें 9 घंटे का समय लगा और 4 बढ़ाने पर 8 घंटे का समय लग रहा है तो पहले की अपेच्छा एक घंटे कम समय लग रहा है ना पहले 9 लग रहा था बाट लग रहा है तो इससे ये बात सिद्ध होती है कि ये सत्प्रिश्चत अंस्वरे बिल्कुल सही है इसी प्रकार से परिच्छा में आप अपने उत्तर की जाशे कर शक्ते हैं अब देखिए प्रशंख्या 9 प्रशंख्या 9 में क्या दिया है देखिए प्रशंख्या 9 में दिया है कि दो पानी के नल एक साथ एक हौज को 9 सही 3 बटा 8 घंटों में भर सकते हैं मने 9 सही 3 बटा 8 घंटों में भर सकते हैं फिर आगे लिखा है कि बड़े ब्यास वाला नल हौज को भरने में कम ब्यास वाले नल से 10 घंटे का समय कम लेता है मने कम ब्यास वाले से 10 घंटे का समय कम लेता है कौन बड़े ब्यास वाला नल हाउच को भरने में तो इस प्रश्ण में क्या करना है कि प्रतेक नल द्वारा अलग-अलग हाउच को भरने का शमय ग्यात करना है तो इसमें एक बड़े ब्यास वाला नल है और एक छोटे ब्यास वाला नल है तो भाई जिसका ब्यास कम होगा वो किसी हाँच को भरने में ज्यादा समय लेगा और जिसका ब्यास बड़ा होगा वो किसी हाँच को भरने में कम शमय लेगा तो बड़े ब्यास वाला कम शमय तो यहां पर यह मान लिया जाए कि माना कम ब्याश वाला नल हॉज को भरने में एक सघंटे का समय लेता है समय लेता है बराबर कितना यक्स घंटा कितना घंटा यक्स घंटा तो मैंने माल लिया कि माना कम ब्यास वाला नल हाउज को भरने में यक्स घंटे का समय लेता है तो कम ब्यास वाले नल से 10 घंटे का समय कम लेता है कौन बड़े ब्यास वाला तो अब यहां पर लिखिए कि ब प्रश्नानुसार बड़े ब्यास वाला नल हाउज को भरने में समय लेगा बराबर तो बड़े ब्यास वाला तो छोटे ब्यास वाले से कम समय ले रहा है और थात यक्स माइनस तिन घंटे का समय लेगा ये और ये यक्स घंटे का समय लेगा ये बात किलियर हो गई अब हम इस प्रस्ण को हल करने के लिए क्या करेंगे देखिए इसको नल एवं पाइब टंकी सम्मंधी प्रस्ण बोलते हैं जैसे यहाँ पर कार घंट में अगर हो रहा है तो दोन नल के द्वारा एक घंटे में किये गए कारे को पहले आप ग्याद कर लीजिए तो हम लिखते हैं कि कम ब्याश वाला नल कम ब्याश वाले नल द्वारा एक घंटे में भरा गया हौज का भ्हाग इक घंटे में पूरे हौज को भर देता है तो एक घंटे में कितना भरेगा एक बटा यक्स एक बटा यक्स भाग भरेगा तो इसी प्रकार बड़े ब्यास वाले नल द्वारा एक घंटे में भरा गया हाउज का भाग तो अगर बड़े ब्यास वाला x-10 घंटे में पूरा भर देता है तो एक घंटे में कितना भरेगा एक बटा x-10 ये बात केलियर हो गई अब देखिए जब की प्रस्ण में दिया है कि दो पानी के नल एक साथ अगर दोनों हौज को एक साथ खोल दिया जाए तो दोनों उसे 9-3-8 घंटों में पूरा भर देते हैं तो दोनों एक घंटे में कितना भरेंगे तो उसके समय का वियुत्रम करना पढ़ेगा तो हम यहाँ पर डारेक्ट लिख देते हैं प्रश्णानुसार अब प्रश्नानुसार में थोड़ा से आपको समझने की बात है कि इस नल्द्वारा एक घंटे में भरे गए होज का भाग प्लस इस नल्द्वारा एक घंटे में भरे गए होज के भाग को आपको जोड़ना पड़ेगा तो एक बटा यक्स प्लस एक बटा यक्स माईनस 10 बराबर अब देखिए दोनों होज जो है उसको 9 सही 3 बटा याड घंटे में पूरा भरते हैं तो अगर एक घंते में पूछा जाये कि दोनों के द्वारा एक घंते में कितना होज भरा गया चुकि यहां पर दोनों के द्वारा एक घंटे के काम को जोड़ा जा रहा है तो यहां दोनों के द्वारा एक घंटे काम निकालीजे तो इस समय का अगर व्यूतक्रम कर दोगे तो दोनों के द्वारा एक घंटे में भरे जाने वाले हाउज का भाग निकलाएगा चुकि यहा आपको हल करना है तो एकस माइनस 10 का गुणा एक में आप करेंगे तो एकस माइनस 10 प्लस एकस का गुणा एक में करेंगे तो एकस अपान में जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो एकस स्क्वाइर माइनस 10 एकस आपको मिलेगा बराबर ये 8 बटा 75 आपको मिलेगा अब ये देखिए यहाँ पर यक्स यक्स दो बार हैं तो 2 यक्स हो गया माइनस 10 अपान एक्स स्क्वाइर माइनस 10 यक्स बराबर 8 बटा 75 अब इसको आप तिरी एक गुणा करके हल कर सकते हैं 8 से गुणा इसमें कर दीजिए तो ये 8 यक्स स्क्वाइर आपका बनेगा माइनस ये 80 यक्स बनेगा आपका बराबर ये 75 का जब दो में गुणा करेंगे तो 75 दुना डेड़ 100 डेड़ 100 यक्स बनेगा माइनस ये 750 यक्स बनेगा तो इस प्रकार आप तिरी एक गुणा करेंगे तो 8 एक्स स्क्वाइर माइनस 80 यक्स आपको मिलेगा बराबर इसका गुणा करेंगे तो 75 दुना डेढ़ सो एकस माइनस साथ सो 50 आपको मिलेगा अब आप पच्छांतर कर लीजे 8X स्क्वाइर माइनस 80X माइनस डेढ़ सो एकस प्लस एक साथ सो पचास बराबर 0 मनें उधर के पदों को इधर पच्छांतर कर लिया गया तो जो धन में थे और रिण में हो गया जो धन में हो गया तो बराबर 0 बन गया अब यहाँ पर यह देखना है कि 8X स्क्वाइर यही अकेला है यकस स्क्वाइर अब हमें देखना है 150 X और 106 x मिलाकर कितना होगा 230 x तो माइनस 200 चुकि 258 होता है तो 230 x बनेगा प्लस 750 बनेगा बराबर कितना 0 बन गया अब इसमें आपको कुछ कामन मिल जाएगा अगर आप चाहें तो 2 आपको कामन मिलेगा चुकि 2 से सारे पद इसमें विभाजित हो रहे हैं इसलिए 2 कामन के रूप में मिलेगा तो जब 2 कामन मिलेगा तो यहां बचेगा 4 x स्क्वाइर माइनस यहां 1 एक पांच यानि 115 x बचेगा प्लस यहां 2 तियाई 6 2 सच चौदा 2 पंचे 10 बराबर 0 तो इस प्रकार से जो दो कामन था वो 0 के बटे में चला गया 0 बटा 2 अर्थात यह 0 हो गया तो आपका यह समीक्रण बन गया 4 x स्क्वाइर माइनस 115 x प्लस 375 बराबर 0 अब इसमें आप आदियंत के आधार पर इसका गुड़न खंड करके 0 स्तुल न करिए तो देखिए इसमें एक दो तीन पद है प्रिवचर की घाद दो और एक है जब इसके आधी और अंत का हम गुड़न करेंगे तो इसको होगा यह 4 से गुड़न करने पर 4 पंचे 20 आएगा 4 से 28 दो इस तीस आएगा हांसल 3, 4, 3, 12, 3, 15 यानि 15 सो इसके आधी और अंत का गुड़न फलाएगा जो कि धन चिन में आएगा चुकि यहां भी धन है अब हमें ऐसे दो पद खोजने हैं जिसका गुड़ा करने पर 15 शव और जिसका योग करने पर 115 आवे तो इसके लिए 100 और 15 परफिक्ट रहेगा 100 पंदरा गुड़ा करेंगे तो 15 सो आएगा 100 में 15 जोड़ देंगे तो 115 आजाएगा तीस प्रकार से यह 4X स्क्वाइर माइनस ब्रेकेट्स में 100 प्लस 15 इंटू एक्स प्लस 375 बराबर क्या 0 अब देखिए 4X स्क्वाइर माइनस से तोड़ेंगे तो माइनस 100 एक्स माइनस 15 एक्स प्लस 375 बराबर आपका 0 अब देखिए पहले और दूसरे पद में आपका 4X कामन होगा चूकि 4X से पहला पद और दूसरा पद पूर्णता भी हैट हो जाएगा तो 4X कामन ले लिए तो इससे अगर हम भाग देंगे क्या आएगा यक्स और इसमें 4 पहिस्ता हमें 100 हो ता 25 बार फिर माइनस 15 एगर आप कामन ले लेते हैं तो यहाँ यक्स बचेगा यह प्लस पर माइनस होगा चूकि माइनस कामन है अब 15 दूनित 30, 37, 37 15, 75 बराबर कितना 0 अब देखिए यक्स माइनस 15 बराबर 0 हम तुलना करेंगे x-25 बराबर 0 तो x बराबर 25 इसकी करेंगे 4 x-15 बराबर 0 तो 4 x बराबर धन 15 तो x बराबर 15 बटा 4 अब यहाँ सवाल यह उठता है कि दोनों धन चिन में आ गए भई 15 बटा 4 गहंटे माना जाए तो यहाँ पर एक सवाल है कि अगर हम 15 बटा 4 गहंटा मानते हैं तो कम ब्यास वाला नल उसको 15 बटा 4 गहंटे भर देगा लेकिन अब सवाल उठता है कि जो बड़े वाला बड़े ब्यास वाला नल है ओ कम ब्यास वाले इस 10 गहंटे प्रेकम लेता है तो जब हम 15 बटा 4 मने जब यक्स का मान जब 15 बटे 4 में से हम कितना घटाएंगे 10 तो घटाएंगे तो ये 15 माइनस 10 चोग 40 बटा 4 आएगा तो ये जब 40 में से घटेगा तो निगेटिब में उत्तर आएगा तो कोई भी कारे रिनात्मक समय में तो होना संभ रयेगा तो हम लिखेंगे इसलिए कम व्यास वाला नल कम व्यास वाला नल ले होज को 25 घंटे में भर देगा भर देगा तो इसलिए बड़े व्यास वाला कितने घंटे में बड़े ब्यास वाला नल हाउज को अब देखिए उससे यक्स माइनस 10 अर्थात यक्स की बैलू पचीस है तो पचीस में 10 घटाएंगे तो ये 15 घंटे आ जाएगा तो इस प्रकार से बिटा कम ब्यास वाला नल हाउज को भरने में 25 घंटे का समय लेगा तो बड़े ब्यास व तो अगर एक घंटे में पता करना हो तो कितना होगा एक बटा पचीस होगा इसी तरह बड़े ब्यास वाला अगर 15 घंटे में पूरा भर देता है तो एक घंटे में कितना भरेगा एक बटा पंदरा अब दोनों के अगर दोनों के द्वारा किये गए एक घंटे के कारे को अ आठ बटा 75 तो दोनों नल के द्वारा एक घंटे में हाउज का आठ बटा 75 भाग भरा जाएगा तो एक घंटे में किये गए कारिका अगर ब्यूत कर दिया जाए तो काम को करने में जो कुल समय लगता है ओ प्राप्त हो जाता है तो अगर हम 8 बटा 75 का भी उत्रम करेंगे तो कितना आएगा 75 बटा 8 आएगा अब 8, 9, 72, 3, 75 तो 9, 73 बटा 8 इसका मिस्त्रित भिन बनेगा और आपके प्रश्ण में दिया भी है कि दोनों नल उस होज को 9, 73 बटा 8 घंटे में भर देते हैं इस प्रकार से आपका ये जो निशित आने हैं और जब आएंगे तो आप उसको हल करेंगे तो हल करने के बाद आप कैसे जानोगे कि हमने जो हल किया हो सही है या गलत है तो इसके लिए हम आपको हर प्रश्ण के अंत में उत्तर की जाज भी हम आपको बताते चल रहें जबकि आवश्यक नहीं है लेकिन आप जानते रहें चुक्कि उसकी जब पूर्ण गहराई को आप जानते रहेंगे तभी आप परिच्छा में सफल होंगे तो इस प्रकार से बिटा बिद्याले में चल रही आनलाइन का अच्छाओं का लाभाप लेते रहें फिर बिद्याले खुलने पर हम आप लोगों को बिद्वत देंगे पढ़ाई